साथियों, छोटे से आकार का साधारण सा दिखने वाला फल आंवला औषधीय गुणों की खान है। इसका किसी भी रूप में सेवन करने से मेटाबॉलिज्म दुरुस्त होता है। यह अम्लीय पित्त के बुरे प्रभाव से बचाता है। इसी कारण आंवला को कई शारीरिक समस्याओं के घरेलू उपचार के तौर पर इस्तेमाल में लाया जाता है। वहीं आयुर्वेद में भी कुछ गंभीर समस्याओं से राहत दिलाने के लिए भी इसे औषधि के तौर पर प्रयोग में लाया जाता है। आंवला में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं। साथ ही इसमें potassium, carbohydrate, fibre, protein, vitamin A, magnesium और आयरन भी प्रचुर मात्रा में मिलता है। आंवला में नारंगी से 20% ज़्यादा विटामिन सी होता है और इसको गर्म करने पर भी इसके विटामिन खत्म नहीं होते हैं। मैं हूं आयुर्वेद एवं home remedy expert doctor S S Yadav और आज के इस वीडियो में मैं आपको आंवला के सेवन से ऐसे ही कई रोगों में होने वाले फायदों के बारे में बताऊंगा। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं आंवला खाने से होने वाले फायदों व इसके इस्तेमाल के विभिन्न तरीकों के बारे में। नंबर एक, आंवला का रस आंखों के लिए बेहद फायदेमंद होता है। इसमें विटामिन ए की प्रचुर मात्रा होने के कारण यह न केवल आंखों की ज्योति या दृष्टि को बढ़ाता है, बल्कि यह मोतियाबिंद, कलर ब्लाइंडनेस, रतौंधी या कम दिखाई देने की समस्या व इनसे होने वाले दर्द में भी फायदा करता है। नंबर दो, आंवला के प्रतिदिन सेवन करने से पाचन क्रिया संबंधी पेट की सभी समस्याएं दूर होती हैं। आंवला के सेवन से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, शरीर के विषाक्त पदार्थ बाहर निकलते हैं। कब्ज, गैस बढ़ना, खट्टी डकारें आना के साथ साथ पेट के सभी संक्रमण दूर होते हैं। बहुत से लोग वजन कम करने के लिए भी आंवला का सेवन करते हैं। नंबर तीन, आंवला के सेवन से हड्डियां मजबूत और ताकतवर बनती हैं। अर्थराइटिस व जोड़ों के दर्द में बेहद फायदा मिलता है। नंबर चार, आंवला में क्रीमियम तत्व होने के कारण इसका सेवन डायबिटीज के रोगियों के लिए भी बेहद उपयोगी होता है। आंवला इंसुलिन हार्मोन को सुदृढ़ करता है और खून में शुगर की मात्रा को नियंत्रित करता है। नंबर पाँच, आंवला हमारे हृदय की मांसपेशियों को मजबूत बनाता है। यह हार्ट वेसल्स में होने वाली रुकावट को दूर करता है। आंवला में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट व अमीनो एसिड तत्व होने के कारण यह खराब कोलेस्ट्रॉल को बाहर कर अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बनाने में मदद करता है। नंबर छः, मूत्र विकारों को दूर करने के लिए आंवला एक कारगर औषधि है। इसके लगातार सेवन से किडनी में होने वाले संक्रमण व पथरी से छुटकारा मिलता है। नंबर सात, आंवला का सेवन प्रजनन क्षमता को बढ़ाने के लिए बेहद उत्तम होता है। आंवला के सेवन से पुरुषों में शुक्राणु की क्रियाशीलता और मात्रा बढ़ती है।
और महिलाओं में अंडाणु अच्छे व स्वस्थ बनते हैं। नंबर आठ, आंवला का सेवन महिलाओं में बढ़ती हुई माहवारी की समस्या में बेहद लाभकारी होता है। आंवला में काफ़ी मात्रा में मिनरल्स व विटामिन होने के कारण माहवारी देर से आना, जल्दी आना, कम आना, रक्तस्राव ज़्यादा होना, इस दौरान पेट में दर्द जैसी समस्याओं में इसका सेवन बेहद फायदेमंद होता है। इसके सेवन से महिलाओं में प्रजनन क्षमता बढ़ती है और माहवारी नियंत्रित रहती है। आंवला का इस्तेमाल आप चटनी, मुरब्बा, अचार, चूर्ण या च्यवनप्राश के रूप में कर सकते हैं। अगर आपको बताई गई इन समस्याओं में से कोई भी समस्या है तो आप लगातार कुछ दिन आंवला का सेवन करें। अगर आप कच्चे आंवले का सेवन करते हैं तो प्रतिदिन केवल एक आंवले का सेवन करें। इसी प्रकार अगर आप आंवला के चूर्ण का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट या रात को सोने से पहले केवल पाँच ग्राम की मात्रा में एक गिलास गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करें। उम्मीद करता हूं आप इस जानकारी का पूरा लाभ उठाने के साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि दूसरे लोग भी जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो से संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए कमेंट करें। इसी तरह के हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए व मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पुश करें व ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के किसी दूसरे स्वास्थ्यवर्धक वीडियो कंटेंट के साथ। तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।